Hello friends, SurbhiGoyal Art n Craft channel में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं सिंपल नेचर। नेचर के लिए जो Scenery हमने बनाने जा रहे हैं उसमें सबसे पहले हमने माउंटेन बनाए हैं। यहाँ पे मैंने दो माउंटेन ड्रॉ किए हैं। ये सब मैंने स्केच पेन से बनाया है। आप चाहें तो कोई भी ब्लैक कलर का पेपर यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद मैं यहाँ पे बनाने जा रही हूँ एक छोटा सा होम स्वीट होम। ये मैंने होम तैयार किया है। आप किसी भी नेचर में ये होम आप बना सकते हैं, ये बहुत ही ब्यूटीफुल लगता है। इसके बाद मैंने विंडो बनाई है। विंडो के बाद एक मेन डोर बनाया है, रास्ता बनाया है इसके लिए, घर के लिए। उसके बाद एक छोटी सी नाव मैंने पानी में तैरते हुए बताई है और एक ट्री बनाया है जो कि घर के बिहाइंड में शो हो रहा है, माउंटेन के आगे और घर के पीछे। थोड़े से पत्थर, उसके बाद बादल, और फिर मैंने ये थोड़ी सी झाड़ियाँ बनाई हैं माउंटेन के आगे। और ये हमने बनाया है एक सूरज, उगता हुआ सूरज हमने बनाया है यहाँ पे। जैसे कि आप देख सकते हैं कि मैंने थोड़ा सा यहाँ पे शेड दिया है नदी के लिए। अब हम करने जाएंगे कलरिंग पार्ट। कलरिंग पार्ट में सबसे पहले मैंने माउंटेन के हाफ पोर्शन में लाइट ब्लू कलर किया है और बाकी के हाफ पोर्शन में डार्क ब्लू कलर किया है। इससे शेडिंग दिखती है और वो शेडिंग से लुक बहुत ही सुंदर आता है माउंटेन का। यहाँ पे मैंने टिश्यू पेपर की हेल्प से उसको थोड़ा सा रब किया है जिससे कि वो कलर ब्लेंड हो सके। आप भी टिश्यू पेपर से इसे कलर को ब्लेंड कर सकते हैं। जब ये हो जाता है उसके बाद हम ब्लू कलर से जो नदी हमने बनाई है, नदी के साइड पोर्शन में हम डार्क ब्लू करेंगे, जो बाउंड्री है उस पर डार्क ब्लू करेंगे और बाकी जो बीच का पोर्शन है उस पर हम लाइट ब्लू करेंगे। थोड़ा केयरफुली ये कलर करें ताकि ये घर के उ-, घर, घर और ट्री को नहीं हो जाए, और दूसरा नाव पे भी थोड़ा केयरफुली रहें ताकि नाव पे कलर ना हो, क्योंकि नाव पे हम डिफरेंट कलर करेंगे तो उससे लुक बहुत ही ब्यूटीफुल आएगा। इसके बाद इसको भी ब्लेंड कर लें। मैंने यहाँ पे टिश्यू पेपर से ब्लेंड किया है, आप भी टिश्यू पेपर की हेल्प से इसको ब्लेंड कर सकते हैं। जब यह कलर ब्लेंड हो जाता है उसके बाद हम हमने ग्रीन कलर लिया है, ग्रीन कलर हमने झाड़ियों पे ग्रीन कलर किया है। इसको भी इसी तरह से पहले हम कलर कर लेंगे। ट्री को भी मैंने ग्रीन कलर किया है और झाड़ियों को भी ग्रीन कलर किया है। उसके बाद टिश्यू पेपर की हेल्प से उसको रब कर दिया। येलो कलर हमने यहाँ पे नाव पे येलो कलर किया और थोड़ा सा रेड कलर दोनों का कॉम्बिनेशन यहाँ पे दिया है। ऊपर भी सेम वैसे ही हमने सन पे भी यहाँ पे येलो कलर किया है और बाउंड्री पे हमने ऑरेंज कलर किया है और फिर उसको ब्लेंड कर दिया। इसके बाद हम ब्लू कलर करेंगे, वो की स्काई बनाए मैंने, दो दो छोटे छोटे बादल बनाए, दोनों बादलों पे ब्लू कलर कर देंगे। और यहाँ पे जो विंडो दिख रही है घर की, उस पर भी हम ब्लू कलर करेंगे। घर का जो रास्ता दिखाया है उस पर मैंने थोड़ा सा रेड कलर किया है और जो घर की रूफ है उस पर भी रेड कलर करेंगे। यहाँ पे मैंने ये सब कलर ऑयल पेस्टल यूज़ किया है। आप चाहें तो क्रेयॉन्स यूज़ कर सकते हैं या पेंसिल कलर, दोनों में से कोई सा भी आप यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। अब मैंने येलो कलर, वो ब्लू कलर किया है विंडो पर, फिर येलो कलर किया है बाउंड्री जो बाकी का रिमेनिंग पोर्शन है फ्रंट साइड मैंने येलो किया है और साइड में भी जो विंडो के आसपास का जो कलर दिया वो भी मैंने येलो दिया। इससे घर बहुत ही सुंदर दिख रहा है। और जो मेन डोर है वो मैंने यहाँ पर ब्राउन कलर से किया है। आप भी यहाँ पे ब्राउन कलर कर सकते हैं। इसके बाद हम करने जाएंगे ग्रीन कलर। घर के पास जो जो बचा हम उसको दिखा रहे हैं कि यहाँ पे ग्रास है, ग्रास का कलर जो है ग्रीन होता है, तो मैंने यहाँ पर ग्रीन कलर का थोड़ा केयरफुली करें ताकि जो ये दो पत्थर हमने बनाए हैं उनको छोड़ देना है, क्योंकि उस पर हम करेंगे ग्रे कलर, इसलिए मैंने भी यहाँ पे इसे छोड़ दिया है। इसके बाद ब्लू कलर पे आप टिश्यू पेपर की हेल्प से इसको रब कर सकते हैं। देखिए यहाँ पे पूरा रब कर दिया है और ये जो दो स्टोन बचे थे इन पे मैंने ग्रे कलर किया। इस तरह से हमारी Scenery बन के तैयार हो जाती है। अगर आपको Scenery पसंद आई हो, अगर आप इस तरह के वीडियो और देखना चाहते हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें। Thank you.